Polynomials class 9th exercise 2.5 question number 6 है हमारे सामने। इसमें कह रहा है write the following cubes in expand form. 6 का 4 है x minus two by three y the whole cube, यानी इसको एक्सपेंड फॉर्म में करना है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, हम एक आइडेंटिटी का यूज करेंगे, यानी हम लिखेंगे a minus b the whole cube, a cube minus b cube minus three a b into a minus b. अब क्या करेंगे, फर्स्ट वाले को ए और सेकंड वाले को बी बोलेंगे। अब इस फार्मूला पे, यानी ये इसके जैसा दिया हुआ है, इसके फॉर्म में करना है, तो अब वैल्यू पुट करेंगे। तो ए का वैल्यू क्या है, एक्स का cube minus two by three y the whole cube minus three x into two by three y into a minus b, यानी x minus two by three y. Solve करते हैं, एक्स क्यू माइनस टू का क्यू क्या होगा, eight y cube by three का क्यूब ट्वेंटी सेवन माइनस थ्री से थ्री कैंसिल हो जाएगा, मल्टीप्लाई हो जाएगा तो टू एक्स वाई हो जाएगा। यहाँ पे हो जाएगा x minus two by three y. Next step, x cube minus eight y cube by twenty seven minus, ये मल्टीप्लाई हो जाएगा two x y into x, two x square y minus minus plus two into two four by three नीचे है और एक्स वाई यहाँ है, वाई यहाँ है, तो x y into y x y square, यानी फाइनली आंसर हुआ x cube minus eight y cube by twenty seven minus two x square y plus four by three x y the whole square. यही आंसर हुआ। इसको आप लोग पढ़िए, अगर किसी प्रकार का दिक्कत होता है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।